शुताओ नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का कारिक्रम हम और हमारा स्वास्थे में मैं हूँ अशोक पांडे शुताओ आज के इस कारिक्रम में हम जिस विशय पर बात करने वाले हैं कई बार वो विशय बहुत महत्रपूर्ण होता है इस बारे में हमें जानकारी नहीं होती है जिसकी वज़े से हमें कई बार स्वास्ते संबंधियन एक समस्याइं होती हो और उनका हमें सामना करना पड़ता है दातों से जुड़ी हुई प्रमुख समस्या है जिसका इलाज करने का एक तरीका है जैसे हम RCT कहते हैं RCT क्या है, क्यूं आवशक है और इसको कराने की आवशकता किसी विक्ति को कब बढ़ती है इन बातों की आज इस कारिक्रम में हम चर्शा करेंगे और इस बारे में जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर अदित जी है आप प्रोफेसर हैं दन्चिकित्सा विग्यान संस्थान काशे हिंदो शुदेले अवनारस में डॉक्टर अदित जी नमस्कार बहुत-बहुत स्वागे थे इस कारिक्रम में हमको वामंत्रिक करने के लिए डॉक्टर साथ डातों में आर्सीटी कब और कैसे कराएं यह आज की बातचीत का विशह है तो सबसे पहले हम दातों की थोड़ी सी संदशना जानना चाहेंगे और क्या ऐसी परिस्थेती आ जाती है कि हमें आर्सीटी की आवश्यक्ता पड़ती है आर्सीटी की समस्य तभी आती है जब दात में बहुत गहरा किड़ा लग जाए या दात चोट लगने के कारण तूट जाए चनरली यही दो कारण के वज़े से आपको आर्सीटी की आवश्यक्ता पड़ती है दात में तीन प्रमुक लेयर्स होती है, सबसे बाहर वाली जो सते हमको सफेद रंग की मूम के अंदर दिखती है, उसको कहते है इनामल, उसके अंदर पीली रंग की सते होती है, उसको डेंटीन कहते है, और सबसे अंदर जो होती है, वो नस की लेयर होती है, उसको कहते है पन, दाट शरी का सबसे मजबूत हिस्सा है इवन हड़ी से भी मजबूत है और इनैमल में बलड सप्लाई और नर्व सप्लाई नहीं होने के कारण वो अपने आपको रिपेर नहीं कर सकते हैं अभी भी हम लोग कुछ खाना होना खाते हैं और दातों में फसा रहा जाता है उसके सब्सक्राइब तो उसके वैसे धीरे-धीरे केटाणू जो है वो ऐसीड मना के दात के बहारी सब्सक्राइब उसको गलाना शुरू कर देती है उसी को कीड़ा लगना गया अगर इस कीड़ और पानी लगना गरम लगना ये सब का हिसास शुरू हो जाता तो उस स्थिती में जनरली आर्सीटी करना पड़ता है आर्सीटी मतलब रूट के नाल ट्रीटमेंट उसमें जो दात की सड़ गई नसे हैं उनको पतले-पतले इंस्टुमेंट से निकालके फिर वहाँ पर एक गटा पर्चा कहते हैं उसको खाली स्थान पर भरके उसको बचाया जा सकता है दूसरे सथा में अगर कोई मरीज कभी गिर गया जैसे बच्चे हैं अकसर खेलते हुए गिर जाते हैं तो सामने के दार टूड जाते हैं उस वसे में नस बाहर की तरफ आ जाती है तो उसका भी इलाज करना पड़ता है इन दो ब्रमुक कारण से ही RCT की आवशक्ता पड़ता है अच्छा ये किले लगने की समस्या आम तोर पर तो हम देखते हैं कि अगर हम दातों की साफ सफाई सही तरीके से नहीं रखते हैं या कई बार हमारे दातों में कुछ ऐसी चीज़ें फसी र होता है कि जब तक उसे कोई समस्या नहीं हो तब तक वो चिकित्सा के पास नहीं जाता है तो हम इसकी जो शुरुवाती प्रक्रिया है जो शुरुवाती लक्षन है कि दातों में किले लग रहे हैं दर्द नहीं होता है इसको और कोई मध्यम है कोई तरीका है करचाना जा सक हम रोज शीशे के सामने खड़े होके ब्रश करते हैं बस एक मिनिट भी नहीं लगेगा अगर हम अच्छे से अपना मुँ उठाके रोशनी डालके देख ले तो अगर कोई उपरी कीडा होगा जो सतय पर है तो आपको काले रंग का डिसकलरेशन वहां पर दिखेगी तो आपक के बाद्यम से देख पाएगा या कभी-कभी एकसरे भी करना पड़ता है उसको भी नहीं दिखता तो एकसरे के आवशकता पड़ती है अगर आप रोटीन चेक अप में रहते हैं जनरली बुक्स एडवाइस करती है कि छे महीने से साल भर के अंदर बिना तकलीव के भी अच्छी एडवांस चेकनीक हो गई ही तो रूट किनाल सिंगल सिटिंग में भी किया जा सकता लेकिन जनरली एक से दो सिटिंग क्या प्रोसीजर लग जाता है तो उसमें क्या है मरीज को जाना भी पड़ता है दो तीन बार पैसे कभी ज़्यादा एकस्पेंडिचर होता है अगर मरीज रोटीन चेकप में रहे छे महीने से साल भर के अंदर दिखाता रहे और सुबह शाम अगर वो अच्छे से ब्रश करे खाना खाने के बाद यह हमें प्रवत्ती बच्पन से ही डालनी चाहिए बच्चों में बच्चे कह मीठी चीज़े ज़्यादा खाते हैं तो बड़े आदमी के वी दात जरूरी हैं तो बच्चा भी बारा साल तक खाएगा उसके दात छे महीने से निकलने शुरू होते हैं और बारा साल तक उन्ही दातों से वो बच्चा खाता है फिर बारा साल के बाद सारे दात गिर जाते हैं फिर असली दात आते हैं तो हमें उन को बचा के रखना है और आजकल इतना जीवन ज्यादा हो गया है मतला हम लोग सोचते हैं कि पहले लाइफ जीवन पर्यंतां आप आपका साधी बहुत जलूरी है और आपने बता है किया स्मय घुच्सानि में कम से कम की जा सके कि भाई कोई स्पोर्ट तो ऐसा नहीं देखा सेल्फ एग्जामिनेशन बहुत ज़रूरी है आरसीटी की जो प्रक्रिया है ये किस तरह की है कितना समय लगता है और इस प्रक्रिया से गुजरने के बाद मरीज के दांतों की स्थिती पुनह कैसी होती है सर आरसीटी की जो प्रक्रिया है उसमें जनरली अगर नस्थ पूरी तरह से सड़ी नहीं है तो इसमें पहले हम एक सुन का इंजेक्शन देते हैं जिससे की इलाज करते हैं मरीज को कोई तकलीफ नहों फिर इसमें जो इंस्टुमेंट्स आते हैं उसको कहते हैं फाइल वो हेंट फाइल भी हो सकती है और रोटृरी फाइल भी होती है जनरली आज का एडवांस्मेंट का जमाना है तो जाहता जो तो आर सीटीज होती है और मशीन द्वारा रिया रोटरी फाइल के द्वारा किया जाती है। पहले हैंड फाइल्स या मैनुवल फाइल्स यूज्थ उती थी। सुन करने के बाद डातों में नस तक पहुचने का एक रास्ता बनाया जाता है। जिससे कि वो जो अंदर सड़ करने के बाद जब यह प्रक्रिया खतम हो जाती है तो उसमें एक नकली नस जैसे जो बटीरियल आता है उसको घटा पर्चा उसको भर के और उसको सील कर दिया जाता है पैक कर दिया जाता है जनली रूट किनल के बाद कैप खीवी लगाने की आवशक्ता पड़ती है अगर दा चवाने के काम आएंगे और जीवन पर यह चलने चाहिए तो उस फ्रजाइल हिस्से को बचाने के लिए उसके उपर कैप भी दिया जाता है चुकि दात हमारे शरीर का एक ऐसा हिस्सा है जिनका आम तोर पर हम सरवाधे को प्योग करते हैं ऐसा कहा जा सकता है कि चुकि दिन किस तरह की चीज़ें खा पी सकता है किसी तरह की कोई असवी दिन करने के बाद हम लोग जब अगर प्रोसीजर में है और कैप तक नहीं लगा है और बहुत हिस्सा टूटा हुआ है तो हम लोग जैनली कहते हैं कि एक दो दिन आप मुलायम खाना खाई है अगर कैप लग गय करेंगे कि अपने मुग की अच्छे से देख बाल करेंगे सुबह शाम ब्रश करें हलका गुंगुना पानी में नमक डाल के अगर वो कुला करते हैं तो उससे अच्छा मौथ होश नहीं है रेगुलर दन चिकिस्टक के संपर्क में रहें साल में एक बार बिना किसी तकलीफ के भी अगर आपको मुँ में कोई तकलीफ भी नहीं है कि जब तक मरीश को तकलीफ नहीं होती वो डॉक्टर के पास जाने से हिचकी चाता है या सभी लोग वेस्ट है जा नहीं पाता समय नहीं निकाल पाता लेकिन साल भर में एक बार आप जरूर से और अपने परिवार का सब का चेक करा लें दन चिकिस्टक से जो भी आपके न आफ नहीं का